पहला स्टॉक है Cords Cables, ब्लॉक डील हुई उसके बाद स्टॉक में रफ्तार पकड़ी, पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से दबाव में था लेकिन आज तीन परसेंट के रिटर्न जनरेट कर रहा है। निचले स्तरों से खरीदारी देखने को मिल रही है। Sobha Ltd एक और स्टॉक, देखिए real estate स्टॉक्स में वैसे पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बायस पॉजिटिव है। शोभा इंपॉर्टेंट एवरेजेस के ऊपर कामकाज कर रहा है, पौने सात परसेंट के रिटर्न जनरेट कर चुका है ये स्टॉक। इसके अलावा J Kumar Infra, कुछ चुनिंदा इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स एक्टिव हैं, 2017 के उच्चतम स्तर पे ट्रेड कर रहा है, चार परसेंट के रिटर्न्स डिलीवर कर रहा है गिरते बाजार पे। रामकृष्ण फॉर्जिंग्स ये अट्रैक्टिव लग रहा है, वॉल्यूम के साथ खरीदारी बढ़ रही है आज इंट्राडे पर्सपेक्टिव से, इस पर राय लेनी जरूरी होगी। और एक स्टॉक है बीएफ यूटिलिटीज, क्योंकि लॉन्ग टर्म एवरेजेस के ऊपर आया है, सौ दिनों की एवरेज जो है उसके ऊपर कामकाज कर रहा है बीएफ यूटिलिटीज। तो ये कुछ ऐसी पॉकेट्स और शेयर्स हैं जहां पर आज के सत्र में खरीदारी बढ़ती हुई नजर आई है। दो स्टॉक्स और हैं जिसमें जीएमडीसी शामिल है और एचसीएल इन्फोसिस, इन दोनों स्टॉक्स में आज तेजी देखने को मिल रही है। खासतौर से जीएमडीसी बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है अभी। इम्तियाज कुरैशी साहब मेरे साथ से मौजूद हैं। इम्तियाज नमस्कार, स्वागत है सर। सबसे पहले तो मार्केट्स पे अप्रोच बताएं, ये क्या सीरियस डैमेज हुआ है Nifty पे आज? कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन्स टूटे या फिर अब बाउंस बैक के लिए तैयार होंगे? अगर नब्बे बीस नब्बे तीस के आसपास दोबारा मिले Nifty तो क्या री एंट्री पॉइंट होगा?
वेरी गुड मॉर्निंग रजत। देखिए, हम जो यहाँ पे ट्रेंड देख रहे हैं तकरीबन एक हम कह सकते हैं कि एक लॉन्ग ट्रेंड लाइन है जो कि सेवन एट नाइन थ्री से स्टार्ट होती है और ये अब जाके यहाँ पे जो लो है वहाँ पे टच हो रही है। तो मेरे ख्याल से काफ़ी क्रूशियल जोन पे हम आ चुके हैं। नो डाउट एक नौ हज़ार पुट में काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट है, तो शायद से थोड़ा सा एक सपोर्ट ले सकता हूँ वहाँ पे लोअर एंड पे। बट ओवरऑल आज की क्लोजिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ nine zero five three five four या फाइव फाइव के ऊपर की क्लोजिंग। अगर स्पॉट Nifty इन लेवलों के ऊपर क्लोज आती तो अभी भी हम सेफ मोड में हो सकता है कि आने वाले दिनों में हमें वापस से एक रिकवरी देखने मिले। बट अगर ये नहीं होता है तो मेरे ख्याल से यहाँ से एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है जो कि पूरी रैली सात हज़ार नौ सौ से लेके नौ हज़ार दो सौ तक की रैली को रिट्रेस कर सकता है। तो फिलहाल आज का आज का जो डे होगा, जो क्लोजिंग होगा, वो एक ट्रेंड डिसाइडिंग डे होगा।
हम्म, चलिए, लेकिन जब मैं स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ, एक तो ये बता दीजिए क्योंकि आज ग्रुप ए कैटेगरी में बीएसई में शोभा में सबसे ज्यादा खरीदारी है, साढ़े सात परसेंट के रिटर्न्स डिलीवर कर रहा है शुरुआती सत्र में। क्या ये तेज होगा इंट्राडे पर्सपेक्टिव से पोर्टफोलियो में शामिल करें या फिर अब हो गया आठ परसेंट के रिटर्न गिरते बाजार में बहुत ज्यादा है और इसको यहीं पर ही समेट लेना चाहिए सौदे को जिनके पास भी तेजी बनी हो?
देखिए रजत, स्टॉक्स में काफ़ी एक मल्टीपल रेजिस्टेंस है, four three forty eight, three forty seven, three forty eight, कह सकते हैं कि ट्रिपल टॉप यहाँ पे बना हुआ है। अगर आज के क्षेत्र में ये स्टॉक थ्री फोर्टी एट के ऊपर अगर चला जाता तो एक हम कह सकते हैं कि एक बुल जोन में जा चुका है, वहां पे इनके लिए एक हायर लेवल अपसाइड खुल सकता है जो कि एक सौ पॉइंट थ्री फोर्टी एट के ऊपर से भी नजर आ रहा है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे देखना पड़ेगा, यहाँ पे थ्री फोर्टी एट ये लेवल यहाँ पे क्रॉस होता है कि नहीं होता है। जैसे ही हो जाए वहां से मेरे ख्याल से एक अच्छी तेजी यहाँ पे देखने मिल सकती है। फिलहाल बेस पॉजिटिव है, यहाँ पे बने रहना चाहिए।
जीएमडीसी एक और स्टॉक देख के बताएं, इस स्टॉक पे भी निचले से खरीदारी देखने को मिल रही है और ये एक सौ उन्नीस, एक सौ अठारह के जोन्स को टेस्ट कर रहा है। जीएमडीसी कैसा लग रहा है अभी आपको चार्ट्स पे?
देखिए जीएमडीसी में मैं काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव, अगर मैं एक शॉर्टर टर्म की बात करूँ तो तकरीबन एक सौ दस रुपये के यहाँ पे स्टॉप लॉस से Hold करना चाहिए यहाँ पे। और जो एक रैली यहाँ से स्टार्ट हुई मेरे ख्याल से ये इतने जल्दी फिजल आउट नहीं होगी, थोड़ा सा और टाइम लगेगा इसको यहाँ पे। और ऊपरी स्तर में मेरे ख्याल से हो सकता है कि स्टॉक 136, 140 के रेंज छू सकता है। तो फिलहाल बने रहना चाहिए, पॉजिटिव बेस है, मोमेंटम काफ़ी अच्छा है।
J Kumar Infra देख के बताएं सर, ये स्टॉक 2017 के उच्चतम स्तर पे पहुंचा है, रफ्तार के अभी और देखने को मिल सकती है। हालांकि कुछ चुनिंदा ही स्टॉक्स हैं इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में जहां पर खरीदारी देखने को मिल रही है, जिसमें से एक है J Kumar Infra.
देखिए मैं J Kumar Infra के लिए यहाँ पे पॉजिटिव हूँ, बट काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स ओवरबॉट टेरिटरी में ट्रेड कर रहा है, तो मैं यहाँ पे कोई बाइंग की सलाह नहीं दूंगा। हाँ, लेकिन अगर जिनके पास पोजीशन है उनके लिए एडवाइजेबल है कि 240 का स्टॉप लॉस डाल के Hold करिए, ट्रेल करिए एवरीडे बेसिस पे आपके स्टॉप लॉस को। और जैसे हो सकता है कि यहाँ पे ऊपरी स्तर में हो सकता है कि ये तकरीबन स्टॉक तीन सौ तीन सौ के रेंज के आसपास छू सके स्टॉक को ये रैली में, तो मेरे ख्याल से बने रहना चाहिए with stop loss 240, but fresh buying advisable नहीं है।
एक स्टॉक है एचसीएल इन्फो सिस्टम्स और एक है ऑन मोबाइल ग्लोबल। इन दोनों स्टॉक्स में देख के बताएं, साढ़े तीन तीन परसेंट के रिटर्न जनरेट हो रहे हैं एचसीएल इन्फोसिस और साथ साथ ऑन मोबाइल ग्लोबल। चार्ट्स पे कैसे लग रहे हैं आपको?
देखिए पहले मैं बात करूंगा एचसीएल इन्फो इन्फोसिस की। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एक गिरावट हमने देखी है सिक्सटी फाइव रुपीज़ से फिफ्टी वन रुपीज़ की, which is a very deep correction for the stocks. और यहाँ पे आज ये ब्रेकआउट काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहा है। अगर आज के क्षेत्र में ये स्टॉक्स तकरीबन फिफ्टी फोर फिफ्टी या फिफ्टी फोर थर्टी के ऊपर मेंटेन कर लेता तो मेरे ख्याल से एक बड़ी तेज़ी यहाँ पे देखने मिल सकती है, जो कि स्टॉक्स को साठ रुपये के ऊपर लेके जा सकती है। तो फिलहाल मेरे ख्याल से आज मैं थोड़ा सा टाइम दूंगा एचसीएल इन्फोसिस को और कल के उसमें ये क्षेत्र में ट्रेड करना चाहूँगा मैं। और ऑन मोबाइल की बात करें तो बेस पॉजिटिव है, बाय किया जा सकता है। सेवेंटी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाइए, मेरे ख्याल से शॉर्टर टर्म में रूम काफ़ी अच्छा ज़्यादा मिल सकता है। स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं ट्रेडर लिस्ट में होता है और काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम हमें हलचल देखने मिल सकती है। ऊपरी स्तर में नाइन्टी थ्री तक के टारगेट नजर आ रहे हैं।
एक स्टॉक है MCX, दो हफ्ते से वॉल्यूम ड्राइड अप है इस पर्टिकुलर स्टॉक में, लेकिन आज के सत्र में MCX निचले स्तरों से कुछ खरीदारी के संकेत दे रहा है। आ, सर ये स्टॉक कैसा लग रहा है चार्ट्स पे? अगर वॉल्यूम पिकअप होते हैं तो इसमें एंटर करना चाहिए आज ट्रेडिंग सेशन में क्या?
अब बेशक पोजीशन लिया जा सकता है और मेरे ख्याल से इंट्राडे पोजीशन भी बनाई जा सकती है, शॉर्टर टर्म पोजीशन भी बनाई जा सकती है। आज स्टॉक्स ने तकरीबन दो दिन के कंसोलिडेशन जोन को ब्रेक किया है, तो मेरे ख्याल से पॉजिटिव बेस है। ग्यारह सौ रुपया थोड़ा दूर है स्टॉप लॉस, बट मेरे ख्याल से अगर पोजीशन Hold करते हैं हम तो ग्यारह सौ रुपये के स्टॉप लॉस से Hold करना चाहिए। हो सकता है कि ये रैली तकरीबन तेरह सौ रुपये तक लेके जाए स्टॉक्स को। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी अच्छा फेवरेबल है, one is to three ratio बैठ रहा है यहाँ पे, तो ग्यारह सौ के स्टॉप लॉस से फ्रेश बाइंग की जा सकती है।
चलिए, लेकिन रोज आपके लिए एक स्टॉक लेकर आते हैं जो फंडामेंटल ग्राउंड्स पे बहुत अट्रैक्टिव होता है, ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स पॉजिटिव होती हैं। सुमित मेरे सहयोगी मेरे साथ मौजूद है। सुमित बताएं आज गिरते बाजार पे कहां पर दाव लगाने की सलाह रहेगी?
शुक्रिया रजत। आज जो कंपनी चुनी गई है वो डीलिस्टिंग कैंडिडेट है। हमने चुना है लिकर स्पेस से पायनियर डिस्टिलरीज को।
चुनने की वजह पहले तो ये कंपनी अब पूरी तरह से डियाजियो के हाथ में आ चुकी है। यूनाइटेड स्पिरिट्स की कंपनी के अंदर पिछहत्तर फीसदी हिस्सेदारी है, तो एक प्रबल दावेदार है कि if in case कोई भी अगर फैसला डीलिस्टिंग को लेकर होता है तो ये कंपनी के लिए काफ़ी बड़ा फैसला हो सकता है। तो एक बड़ा दावेदार प्रबल तौर पर माना जा रहा है डीलिस्टिंग को लेकर भी। कंपनी का घाटा इस तिमाही के अंदर कम हुआ है, लेकिन सालाना आधार पर देखें तो कंपनी के नंबर्स में इंप्रूवमेंट आता हुआ दिखाई पड़ा है। इसको चुनने की कई सारी वजह हैं। पहले तो कंपनी का जो तीन मेजर बिजनेस हैं, एक कंपनी केमिकल कारोबार के अंदर है, लिकर बिजनेस के अंदर है और साथ साथ पावर कारोबार के अंदर है। पावर कारोबार में करीब करीब आठ मेगावाट के आसपास ही कंपनी की कैपेसिटी है, जो कि बायोमास से जुड़े हुए जो जो प्लांट्स हैं उससे कंपनी पावर जनरेट करती है। केमिकल और लिकर ये दो और बिजनेस है जो कंपनी जिनमें कामकाज कर रही है। हालांकि जो सीजनल होने की वजह से कंपनी के जो नतीजे हैं उनमें थोड़ा ज़रूर उतार चढ़ाव देखने को मिलता है, लेकिन ओवरऑल क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग प्रमोटर है, कंपनी की सिचुएशन जब तक यूबी ग्रुप के पास थी तब तक काफ़ी ख़राब थी, लेकिन जैसे जैसे ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है यूबी ग्रुप से कंपनी का डियाजियो के पास, वैसे वैसे कंपनी की सिचुएशन थोड़ी और बेहतर होते हुए दिखाई पड़ रही है। हो सकता है अगले एक से दो तिमाही के अंदर इतना बड़ा इंपैक्ट ना आए, लेकिन over a period of time company इस तरह की काम, कामकाज कर रही है, इस तरह की ग्रोथ देख रही है। यहाँ पे अनुमान लगाया जा रहा है कि एक अच्छे नंबर्स आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। स्ट्रॉन्ग प्रमोटर होल्डिंग है, हालांकि अभी तक डिविडेंड नहीं देती क्योंकि अब तक घाटा है। जैसे जैसे मुनाफे में आएगी शायद कंपनी डिविडेंड का भी पे ऑफ करना शुरू कर दे। इन्हीं सब जो नंबर्स हैं, इन्हीं सब ग्राउंड्स पर एक पेस फाइनेंशियल की रिपोर्ट को रिफर किया गया। उनका मानना है करीब करीब इस शेयर में आने वाले समय में 225 तक की चाल भी देखने को मिल सकती है।
चलिए पायनियर डिस्टिलरीज को रडार पर रखें, एक डीलिस्टिंग कैंडिडेट है, 225 का टारगेट ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स के आधार पर फेयर वैल्यू है। इम्तियाज फटाफट से ये अगर पायनियर डिस्टिलरीज का चार्ट्स देख के बताएं, फिलहाल ढाई परसेंट ऊपर है, पोजिशनली 225 का टारगेट है, लेकिन शॉर्ट टर्म में कहां तक जा सकता है शेयर?
देखिए, अगर पायनियर डिस्टिलरी की बात करें यहाँ पे तो लास्ट तीन दिन का जो फॉल था उसको एक ही दिन में यहाँ पे रिकवर कर दिया। This is what we call faster retracement. But मेरे लिए अभी कन्विक्शन नहीं है यहाँ पे, मैं वेट करूंगा 180 के लेवल को ब्रेक करने का। जैसे ये स्टॉक 180 के ऊपर चला जाता है, मेरे ख्याल से एक ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे होते हुए नजर आ सकता है, जो कि स्टॉक को 220 तक के एक shorter term, shorter to near term में जाते हुए देख सकते हैं। फिलहाल बेस पॉजिटिव है, बट एक टेक्निकल ब्रेकआउट 180 के ऊपर नजर आ रहा है।
हम्म, एक स्टॉक देखिए टाइम टेक्नोप्लास्ट, मुझे याद है कि ये स्टॉक Zee Business में भी बताया गया था, तब इसकी वैल्यू सौ रुपये से नीचे थी और अब ये स्टॉक में बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है पिछले कुछ दिनों में टाइम टेक्नोप्लास्ट में, और ये 121 पे पहुंच चुका है ये स्टॉक। आज गिरते बाजार में चल रहा है, टेक्निकली कैसा लग रहा है आपको ये?
देखिए, नो डाउट स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़त है यहाँ पे और ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि एटी फाइव रुपये से स्टॉक्स में रैली चली, जो कि close to you can say seventy five percent return आ चुका है लोअर लेवल से, ओवरबॉट टेरिटरी में। बट मैं अभी भी यहाँ पे वही रिकमेंडेशन दूंगा, फ्रेश बाय एडवाइजेबल नहीं है, हाँ, लेकिन स्टॉपलॉस लगा के Hold कर सकते हैं। एक सौ पंद्रह रुपये का स्टॉपलॉस है, उसी को लगा के Hold करिए और अब आने वाले दिनों में इसको ट्रेल करते रहिए।
हम्म। हम्म, ठीक है, कुछ हलचल वाले स्टॉक्स हैं और एक को पनामा पेट्रो स्टॉक को देखिए, ये स्टॉक भी कहीं ना कहीं एक्शन में नजर आ रहा है और ये कुछ चुनिंदा स्ट्रक्चर्स हैं जो आज गिरते बाजार में अपनी बढ़त को संभाले हुए हैं। बाजार में रिवर्सल आया तो ये पहले कैंडिडेट्स होंगे जहां पर अच्छी तेजी बनी है और बाजार में फॉलो अप बाइंग देखने को मिल सकती है। पनामा पेट्रो इंट्राडे बेसिस पे साढ़े चार परसेंट ऊपर, Nifty अस्सी पॉइंट नीचे। क्या करना चाहिए पनामा पेट्रो में सर?
देखिए बेस काफ़ी स्ट्रांग पकड़ के रखा हुआ है यहाँ पे। अगर हम लास्ट तीन दिन का बॉटम्स देखें तो 139.70 तीनों दिन पकड़ के रखा हुआ है यहाँ पे। जब तक ये बेस नहीं टूटता मेरे ख्याल से कोई फर्दर डाउन साइड देखने नहीं मिल सकता। बट अगर फ्रेश बाइंग करना तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा 154 के ब्रेकआउट के लिए। 154 के ब्रेकआउट होते ही ये स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो सकता है और हो सकता है कि 154 के ऊपर ये स्टॉक्स 170 तक के जा सके। तो बेस पॉजिटिव है, बट सपोर्ट 139 के आसपास आ रहा है। बट फिलहाल जो बाइंग होगी यहाँ पे मेरे हिसाब से 154 के ऊपर एग्रेसिव बाइंग देखने मिल सकती है।
हम्म, आज जब बाजार खुला था तो एफएनओ में दो स्टॉक्स एकदम से चलते हुए नजर आए थे, बहुत सरप्राइज मूव था गिरते बाजार में। एक था इंडो काउंट, इस स्टॉक में निचले स्तरों से खरीदारी देखने को मिल रही थी, और साथ ही एक था पीसी ज्वेलर जिसमें निचले स्तरों से एकदम से खरीदारी बनती हुई नजर आई थी एफएनओ में। ये दोनों स्टॉक्स अभी भी अपनी बढ़त को बरकरार रखे हुए हैं। लेकिन क्योंकि हम बात कर रहे हैं Small Cap स्टॉक्स की, और एक बड़ी खबर कुछ चार स्टॉक्स चार कंपनियों के ऊपर रूल कर रही है। ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो जिनके ऊपर अब ट्रेडिंग बैन का खतरा है और ये ट्रेडिंग बैन होगी। इसके ऊपर और जानकारी देने के लिए डिम्पी मेरे सहयोगी इस समय मेरे साथ मौजूद है। डिम्पी, बताएं कारण और ये जो नोटिफिकेशन इन कंपनियों के ऊपर, ये कौन सी चार कंपनियां जिनके ऊपर ट्रेडिंग बैन की बात चल रही है?
देखिए रजत, एक पहले एक्सचेंज ने इनको नोटिफाइड किया था कि आपका कुछ एक नियम है, अलग-अलग धाराओं के साथ उनको नोटिफिकेशन दिया गया था कि आप 21 मार्च तक जवाब दे दें जो भी कंप्लायंस का मामला रह गया है। लेकिन इन किसी भी कंपनी ने कोई भी 21 मार्च तक कोई जवाब नहीं दिया। अब इन पे ये कह सकते हैं कि कामकाज का खतरा बढ़ गया है। अब ये एक सस्पेंड होने जा रही हैं, ये 27 तारीख को सस्पेंड हो जाएंगी। 21 तारीख तक का जवाब था जो कि अब निकल चुका है। और सस्पेंशन जो है वो चार कंपनीज का है। इसमें से हालांकि दो कंपनीज तो ऐसी हैं जो थोड़ी क्वांटम में थोड़ी छोटी हैं, जैसे कि श्रीनुज और श्री गणेश ज्वेलर्स। लेकिन अगर आप देखें मंधाना इंडस्ट्रीज़, जिसके ब्रांड एम्बेसडर खुद सलमान खान रहे हैं, तो ये भी अब बैन लिस्ट में है। आज ये लोअर सर्किट पे है, तो हो सकता है इसके अंदर कल भी आपको दबाव बनता हुआ दिखे, क्योंकि इस पूरे सेशन के अंदर ये लगातार कंटिन्यू इसके अंदर दबाव रह सकता है। एक और कंपनी जो बड़ा हैरान करने वाला आंकड़ा सामने आया, एबीजी शिपयार्ड, ये भी 27 तारीख को इस पर भी कामकाज पे बैन हो जाएगा, यानी कि ये भी सस्पेंड होने जा रही है एक्सचेंजेस से। और सस्पेंशन इसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए भी रखता है क्योंकि ये कंपनी अपने कर्ज को रिस्ट्रक्चरिंग करने के मोड में थी। कई कंपनीज के साथ बातचीत भी चल रही थी एबीजी शिपयार्ड को लेकर। उस समय पर अगर कंपनी के प्राइजेस डिस्कवरी नहीं हो, सस्पेंशन हो जाएगा, तो इस कंपनी के लिए ये जो एक धक्का है, बहुत बड़ा धक्का हो सकता है। एबीजी शिपयार्ड को लेकर हमने पहले कई बार सुखबुगाहट से देखी है कि वो हिस्सेदारी बेचना चाहती है, लेकिन इस सस्पेंशन की प्रॉब्लम इनके सामने आड़े हाथों आ सकती है, इनको मुश्किल पैदा कर सकती है। तो चार company ABG shipyard, Mandhana industries, Shrinuj और श्री गणेश ज्वेलरी, ये सस्पेंशन में है। प्रमोटर्स पे तो पहले से ही हिस्सा बैन, हिस्सा बिक्री का रोक लगी हुई थी, तो प्रमोटर्स तो पहले भी कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अब रिटेलर्स को सावधान रहने चाहिए, अपने ब्रोकर से थोड़ी जानकारी ले लें कि अब इसमें क्या करें। अगर सस्पेंशन हो जाएगा तो चार कंपनीज का सस्पेंशन है जो कि अब सोमवार से होता हुआ दिखेगा आपको।
चलिए, सोमवार से चारों कंपनियां सस्पेंड हो जाएंगी, ट्रेडिंग नहीं होगी। और पहले ही बता दूं, ऐसी कंपनियों को आइडेंटिफाई करने का तरीका ये होता है कि जेड कैटेगरी के शेयर्स हैं चारों के चारों, तो जो जेड कैटेगरी में होता है वो कंप्लायंस इशू के चलते ही होता है। एक्सचेंजेस के जो कंप्लायंस नॉर्म्स होते हैं उनको नहीं फॉलो किया होता कंपनी ने, उसके कारण अब इन पे सख्ती होगी। ABG shipyard, Mandhana industry, Shri company और श्री गणेश ज्वेलर्स सोमवार से ट्रेडिंग सस्पेंड इन पर्टिकुलर कंपनियों की होगी। आखिरी सवाल होगा आपसे इम्तियाज, अगर बाजार पे अभी कहीं पर बेट लगानी हो शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से तो आप क्या नेगेटिव ट्रेड एडवाइस करेंगे किसी स्टॉक में, या फिर इन स्तरों पर कुछ बॉटम फिशिंग आप कर रहे हैं टेक्निकली, कहां पर खरीदारी बिकवाली की सलाह होगी सर?
देखिए रजत, जैसे मैंने कहा कि एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट है यहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा आज वेट करूंगा बिकॉज जैसे मैंने कहा कि जब तक क्लोजिंग मुझे नहीं मिलती, बिकॉज हम एक पैटर्न को तोड़ चुके हैं बट कंफर्मेशन क्लोजिंग बेसिस पे ही आता है, तो जब तक ये क्लोजिंग नहीं आती है नाइन ज़ीरो फाइव ज़ीरो या नाइन ज़ीरो फाइव फाइव के ऊपर और, और नीचे ही क्लोजिंग आती है, तो मेरे ख्याल से ये शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी स्टार्ट हो सकती है मार्केट के उसमें, जो कि काफ़ी बड़ा रिटर्न भी देख, देखने मिल सकता है on a short side. But as of now फिलहाल अब मेरे ख्याल से जो एक लोअर एंड ऑफ चैनल बना हुआ है, तो थोड़ा सा मैं बैंकिंग स्टॉक्स में यहाँ पे थोड़ा पॉजिटिव हूँ, बिकॉज जो हिसाब से Nifty में गिरावट आई है, जो हिसाब से Sensex में गिरावट आई है, बट बैंकिंग स्टॉक्स में नो डाउट गिरावट है, बट माइल्ड गिरावट है। एस बी आई एक काउंटर यहाँ पे मुझे नजर आ रहा है, तकरीबन टू सिक्सटी सिक्स, टू सिक्सटी फोर के आसपास स्टॉप लॉस लगा के बाई किया जा सकता है। मेरे ख्याल से टू एटी तक के टारगेट एक सौ दो दिन में देखने मिल सकते हैं।
अच्छा सर, एक सवाल और रहेगा, एक स्टॉक एकदम से नोटिस में आया, बीएफ यूटिलिटीज, इसमें शो से पहले मैं शो की शुरुआत में बात कर रहा था, BF utilities long term averages के ऊपर आ रहा, बहुत समय बाद एकदम से जो हम बोलते हैं दिन पर दिन बाइंग जो होती है, कंसेक्यूटिव बाइंग इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिल रही है। कुछ चार्ट सजेस्ट कर रहे हैं क्या नेक्स्ट पॉसिबल टारगेट क्या निकल के आ सकता है बीएफ यूटिलिटीज में?
देखिए, अगर बी एफ टी बात करें तो मेरे ख्याल से यहाँ पे काफ़ी अच्छा एक ब्रेकआउट आया था तकरीबन on the day of first February, first March two thousand seventeen, और इसका तकरीबन परसों के सेशन में इसमें एक क्लोजिंग पैटर्न पे ब्रेकआउट आया था। अभी ये फॉलोअप ऑफ बाइंग हो रहा है, मेरे ख्याल से फोर सेवेंटी टू से लेके फोर एटी ये रेंज हमें देखने मिल सकता है। हो सकता है कि प्रोबेबली अगर थोड़ा सा मार्केट सपोर्ट करे, रिकवरी आए, तो स्टॉक एग्रेसिव हो सकता है फोर एटी तक के लिए। तो फिलहाल अच्छा है, यहाँ पे बाइंग की जा सकती है, बट बाइंग थोड़ी सी डिक्लाइन पे करनी चाहिए, नॉट एट करंट लेवल। फोर थर्टी के बिलो अगर मिलता है स्टॉक्स इंट्राडे में तो बाई की जा सकती है with stop loss of four hundred for the target of four eighty के आसपास।
हम्म, कुछ स्टॉक आईटी सेक्टर से चुनेंगे आप, छोटे आईटी स्टॉक्स में खरीदारी है, लार्ज कैप या फिर Mid Cap, Small Cap, कोई स्टॉक जो आप ट्रैक कर रहे हो आज क्लोजली आईटी में?
देखिए, आईटी में अगर ट्रेडिंग करना है तो मेरे ख्याल से बड़े दिग्गज काउंटर पे बेट लगाना चाहिए। यहाँ पे अगर छोटी की बात करें तो मेरे ख्याल से हेक्सावेयर में काफ़ी अच्छा मोमेंटम बना हुआ है, आज सपोर्ट लिया है नीचे में तकरीबन दो सौ सत्रह रुपये के आसपास, तो हेक्सावेयर में एक एंट्री की जा सकती है with a stop loss of two one seven for the target of two thirty one.
हम्म, एक और स्टॉक फिर से एक्टिव हुआ है, वो है रूपा का, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में न्यूज़ फ्लो बहुत स्ट्रांग था। आज भी इस स्टॉक में निचले स्तरों से खरीदारी देखने को मिली। और एक स्टॉक है मुकुंद इंजीनियर्स, इस स्टॉक में निचले स्तरों से कुछ खरीदारी डेफिनेटली आज के सत्र में इमर्ज होती हुई नजर आई। टाइम टेक्नोप्लास्ट के बारे में ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूं। मुकुंद इंजीनियर्स देख के बताएं एक बार इम्तियाज, ये Small Cap स्टॉक क्या आज के लिए चुना जा सकता है?
देखिए, इसमें परसों के दिन पे एक सेलिंग आई थी जो कि काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव सेलिंग थी विद वॉल्यूम। मैं एग्रेसिव इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वॉल्यूम वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा उस दिन पे देखने मिला था और उस टाइम पे उसने लो लगाया था फोर्टी टू रुपीज़ के आसपास का।
हम्म।
अगर वो ब्रेक नहीं होता तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक आज के दिन में या मेरे ख्याल से कल परसों तक एक पचास रुपये के लेवल को वापस छू सकता। तो बाई क्या जा सकता है फोर्टी टू रुपीज़ पे स्टॉप लॉस पे for the target of fifty rupees तक के लिए।
चलिए इम्तियाज, बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए। आज गिरने वाले स्टॉक्स की संख्या ज़्यादा है, लेकिन हमने आइडेंटिफाई की कुछ ऐसे स्टॉक्स जो निचले स्तरों से कुछ पुल बैक शो कर रहे हैं इस गिरते बाजार में, शो में।